Welcome to OK Legal Help. आज की क्लास में हम बात करेंगे introduction to law of torts. Tort word जो है एक फ्रेंच ओरिजिन है, but it is derived from the Latin word tortum और इसका मतलब होता है टू ट्विस्ट। और इंग्लिश में इसको रॉन्ग बोलते हैं। रॉन्ग दो तरीके का होता है, एक सिविल रॉन्ग, दूसरा criminal wrong. Law of torts जो है वो एक सिविल रॉन्ग है, but all civil wrongs are not tort. इसके दो इंपॉर्टेंट characteristics होते हैं law of torts के, एक हो गया सिविल रॉन्ग, दूसरा होता है अनलिक्विडेटेड डैमेजेस। अनलिक्विडेटेड डैमेजेस मतलब ये होता है जैसा डैमेज होगा वैसे रेमेडी दी जाएगी, इसका कोई पहले से फिक्स डैमेज नहीं है और law of torts codified नहीं है इंडिया में। यहाँ पे law of torts में दो पार्टीज होते हैं, एक होता है प्लेंटिफ, एक होता है डिफेंडेंट। डिफेंडेंट को रॉन्ग डूअर भी बोलते हैं, प्लेंटिफ हमारा विक्टिम है। इसके तीन इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स ये हैं, अगर डिफेंडेंट कोई रॉन्गफुल एक्ट और ओमिशन करता है जिससे कि प्लेंटिफ को लीगल डैमेज पहुंचे और उस नेचर का पहुंचे कि प्लेंटिफ डिफेंडेंट से लीगल रेमेडी क्लेम कर सके। विनफील्ड ने law of tort का डेफिनेशन दिया था, जिसमें इन्होंने बताया था कि law of tort एक ब्रीच ऑफ ड्यूटी है जो कि प्राइमरीली फिक्स्ड बाय लॉ और इसमें जो रिड्रेसल होगा वो अनलिक्विडेटेड डैमेजेस होगा। सालमन ने law of torts में बताया था कि टॉर्टियस लाइबिलिटी एक सिविल रॉन्ग है, इसमें जो रिड्रेसल होगा अनलिक्विडेटेड डैमेजेस होगा, ये कोई ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं है, ना ही कोई इक्विटेबल ऑब्लिगेशन है। सालमन ने एक इंपॉर्टेंट थ्योरी दिया था, pigeon hole theory. Pigeon hole theory के मुताबिक ये था, अगर जो भी रॉन्ग पिजन होल्स में फिट हो जाते हैं उसके रेमेडी दिए जाएंगे, बाकियों के नहीं दिए जाएंगे। Law of torts में तीन इंपॉर्टेंट maxims हैं। पहला होता है इंजूरिया साइम डेमनम, दूसरा डेमनम साइम इंजूरिया, तीसरा यूबी जस रेमेडियम। इंजूरिया का मतलब होता है लीगल इंजरी, साइन का मतलब विदाउट, डेमनम का मतलब डैमेज, डेमनम साइम इंजूरिया मतलब damage without legal injury, ubi jus ibi remedium मतलब where there is right there is remedy. Law of torts में इंजूरिया साइम डेमनम और यूबी जस इमी रेमेडियम से रेमेडी मिलेगा, डेमनम साइम इंजूरिया से नहीं मिलता है remedy. S B versus White एक इंपॉर्टेंट केस है जिसमें प्लेंटिफ एक वैलिड वोटर है, डिफेंडेंट एक रिटर्निंग ऑफिसर है। प्लेंटिफ अपना राइट एक्सरसाइज करने वोट देने जाता है, रिटर्निंग ऑफिसर इसको वोट नहीं देने देता है, जिसके वजह से प्लेंटिफ का लीगल राइट का वायलेशन होता है। और लीगल राइट भले ही इसमें यह होता है कि जिस, जिसको वोट देने जा रहा है वो पार्टी जीत जाती है, बट वो मैटर नहीं करता है क्योंकि इसके लीगल राइट का उल्लंघन हुआ है डिफेंडेंट के द्वारा, इसलिए प्लेंटिफ को यहाँ पे रेमेडी दी जाएगी। ग्लॉसेस्टर ग्रामर स्कूल, इसमें दो स्कूल्स होती हैं, एक पहले से स्कूल होती है एक लोकेलिटी में, उसी लोकेलिटी में एक दूसरी स्कूल खुल जाती है। अब इसकी इस स्कूल के बच्चे दूसरे स्कूल में जाते हैं क्योंकि दूसरे स्कूल की फीस लो थी इस स्कूल के मुताबिक, जिसके वजह से स्कूल वन को लॉस होने लगा। स्कूल वन को लॉस हुआ तो स्कूल टू पे इसने केस कर दिया। आ, इसमें जो हेल्ड हुआ ये ये हेल्ड हुआ कि दोनों का एक ये लीगल राइट है स्कूल खोल के चलाना, ये किसी के राइट का उल्लंघन नहीं किया था, इसलिए यहाँ पे स्कूल वन को रेमेडी नहीं दिया गया था।
Bhim Singh versus state of Jammu and Kashmir, इसमें ये होता है एक एमएलए होता है जो जम्मू एंड कश्मीर का, जम्मू कश्मीर असेंबली का एमएलए है। यहाँ पे जो डिफेंडेंट है वो है स्टेट। स्टेट इसलिए डिफेंडेंट है क्योंकि एमएलए जब अपना राइट एक्सरसाइज करने जा रहा था, असेंबली की ओर जा रहा था, उस टाइम पे पुलिस ने पुलिस ने इसको पकड़ लिया, पकड़ के जेल में डाल दिया और इसको रॉन्गफुली अरेस्ट किया और डिटेन किया और इसको मजिस्ट्रेट के सामने जो ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर ले, ले जाना होता है, मजिस्ट्रेट के सामने नहीं ले गया पुलिस ने, जिसके वजह से एमएलए का fundamental right plus legal right दोनों का वायलेशन हुआ था। इसी वजह से स्टेट ने एमएलए को लीगल रेमेडी दिया था। Thank you once again, welcome to OK Legal Classes.